नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Living Healthy चैनल में। आज के इस वीडियो में हम तुलसी और तुलसी के फ़ायदों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और हमारे नए नए वीडियो की अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। तुलसी का आध्यात्मिक महत्व बहुत खास है। उसके साथ तुलसी एक जानी मानी औषधि है। ज़्यादातर हिंदू परिवारों में तुलसी की पूजा की जाती है। इसे सुख और कल्याण के तौर पर देखा जाता है, लेकिन पौराणिक महत्व से अलग तुलसी एक जानी मानी औषधि भी है, जिसका इस्तेमाल कई बीमारियों में किया जाता है। सर्दी खांसी से लेकर कई बड़ी बड़ी बीमारियों में भी एक कारगर औषधि है। अथर्ववेद के अनुसार तुलसी मानव के शरीर को बनाती है। शरीर के ऊपर सफ़ेद धब्बे अथवा अन्य प्रकार के त्वचा संबंधी रोगों को नष्ट करने वाली अत्युत्तम औषधि है। महर्षि चरक तुलसी के गुणों का वर्णन करते हुए बताते हैं कि तुलसी हिचकी, खांसी, विष, श्वास रोग और पार्श्वशूल को नष्ट करती है। यह पित्तकारक, कफ, वातनाशक तथा शरीर एवं भोजन के पदार्थों की दुर्गंध दूर करती है। सिर का भारी होना, पीनस, माथे का दर्द, आधा शीशी, मिर्गी, नासिका रोग, कृमि रोग तुलसी से दूर होते हैं। महर्षि सुश्रुत ने भी बताया है कि तुलसी कफ, वात, विष, विकार, श्वास, खांसी और दुर्गंध नाशक है। पित्त को उत्पन्न करती है तथा कफ और वायु को विशेष रूप से नष्ट करती है। होम्योपैथिक मत के अनुसार सिर में दर्द, स्मरण शक्ति में कमी, बच्चों का चिड़चिड़ापन, आँखों की लाली, एलर्जी के कारण छींके आना, नाक बहना, मुंह के छाले, गले में दर्द, पेशाब में जलन, दमा तथा जीर्ण ज्वर जैसे बहुत प्रकार के लक्षणों में तुलसी को होम्योपैथी में स्थान दिया गया है। इस सभी मतों को देखते हुए तुलसी एक रामबाण औषधि है। यह प्रकृति की अनूठी देन है। आइए हम जानते हैं तुलसी का रोगों में कैसे उपयोग करें। गले और सांस की समस्या। खांसी अथवा गला बैठने पर तुलसी की जड़ सुपारी की तरह चूसी जाती है। श्वास रोगों में तुलसी के पत्ते काले नमक के साथ सुपारी की तरह मुंह में रखने से आराम मिलता है। तुलसी की हरी पत्तियों को आग पर सेक कर नमक के साथ खाने से खांसी तथा गला बैठना ठीक हो जाता है। तुलसी के पत्तों के साथ चार भुनी लौंग चबाने से खांसी जाती है। तुलसी के कोमल पत्तों को चबाने से खांसी और नज़ले से राहत मिलती है। खांसी जुकाम में तुलसी के पत्ते अदरक और काली मिर्च से तैयार की हुई चाय पीने से तुरंत लाभ पहुंचता है।
दस बारह तुलसी के पत्ते तथा आठ दस काली मिर्च के चाय बनाकर पीने से खांसी, जुकाम, बुखार ठीक होता है। फेफड़ों में खरखराहट की आवाज़ आने व खांसी होने पर तुलसी की सूखी पत्तियाँ चार ग्राम मिश्री के साथ लेते हैं। काली तुलसी का स्वरस लगभग डेढ़ चम्मच काली मिर्च के साथ देने से खांसी का वेग एकदम शांत होता है। दस ग्राम तुलसी के रस को पाँच ग्राम शहद के साथ सेवन करने से हिचकी, अस्थमा एवं श्वास रोगों को ठीक किया जा सकता है। जुकाम में तुलसी का पंचांग व अदरक समान भाग लेकर क्वाथ बनाते हैं। इसे दिन में तीन बार लेते हैं। अदरक या सौंठ, तुलसी, काली मिर्च, दालचीनी थोड़ा थोड़ा सबको मिलाकर एक गिलास पानी में उबाले। जब पानी आधा रह जाए तो शक्कर नमक मिलाकर पी जाए। इससे फ्लू, खांसी, सर्दी, जुकाम ठीक होता है। तुलसी के पत्ते दस, काली मिर्च पाँच ग्राम, सौंठ पंद्रह ग्राम, सीके चने का आटा पचास ग्राम और गुड़ पचास ग्राम, इन सबको पान व अदरक में घोंट ले तथा एक एक ग्राम की गोलियाँ बना ले। शहद, अदरक और तुलसी को मिलाकर बनाया गया काढ़ा पीने से दमा, कफ और सर्दी में राहत मिलती है। नमक, लौंग और तुलसी के पत्तों से बनाया गया काढ़ा इन्फ्लुएंजा में फौरन राहत देता है। जब भी खांसी हो सेवन करें। तुलसी व अदरक का रस एक चम्मच, शहद एक चम्मच, मुलेठी का चूर्ण मिलाकर सुबह शाम चाटे। यह खांसी की अचूक दवा है। तुलसी के पत्तों का रस, शहद, प्याज का रस और अदरक का रस सभी चाय का एक एक चम्मच भर लेकर मिला ले। इसे आवश्यकता के अनुसार दिन में तीन बार ले। इससे बलगम बाहर निकल जाता है और रोग ठीक हो जाता है। तुलसी दमा, टीबी में अत्यंत लाभकारी है। तुलसी के नियमित सेवन से दमा, टीबी नहीं होती है, क्योंकि यह बीमारी के जिम्मेदार कारण जीवाणु को बढ़ने से रोकती है। चरक संहिता में तुलसी को दमा की औषधि बताया गया है। फ्लू रोग तुलसी के पत्तों का काढ़ा सेंधा नमक मिलाकर पीने से ठीक होता है। करीब सभी कफ सिरप को बनाने में तुलसी का इस्तेमाल किया जाता है। तुलसी की पत्तियाँ कफ साफ करने में मदद करती है। तुलसी के सूखे पत्ते ना फेंके, ये कफनाशक के रूप में काम में लाए जा सकते हैं। ज्वर से जुड़ी समस्या। ज्वर यदि विषम प्रकार का हो तो तुलसी पत्र का क्वाथ तीन तीन घंटे पश्चात सेवन करने का विधान है अथवा तीन ग्राम स्वरस शहद के साथ तीन तीन घंटे में ले।
हल्के ज्वर में कब्ज भी साथ हो तो काली तुलसी का स्वरस एवं गौधृत दोनों को एक कटोरी में गुनगुना करके इस पूरी मात्रा को दिन में दो या तीन बार लेने से कब्ज भी मिटता है, ज्वर भी। तुलसी की जड़ का काढ़ा भी आधे औंस की मात्रा में दो बार लेने से ज्वर में लाभ पहुंचता है। तुलसी के पत्ते का रस एक दो ग्राम रोज पिए, बुखार नहीं होगा। एक सामान्य नियम सभी प्रकार के ज्वरों के लिए यह है कि 20 तुलसी दल एवं 10 काली मिर्च मिलाकर क्वाथ पिलाने से तुरंत ज्वर उतर जाता है। मोतीजरा में 10 तुलसी पत्र एक माशा जावित्री के साथ पानी में पीसकर शहद के साथ दिन में चार बार देते हैं। तुलसी, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग, अदरक कूटकर पीसकर एक गिलास पानी में इतना उबाले कि आधा रह जाए तो उतार कर नमक चीनी में इच्छा अनुसार डालकर पिए, फिर ओढ़कर सो जाए। तुलसी सौंठ के साथ सेवन करने से लगातार आने वाला बुखार ठीक हो जाता है। तुलसी, अदरक, मुलेठी सबको घोटकर शहद के साथ लेने से सर्दी के बुखार में आराम होता है। यदि तुलसी की ग्यारह पत्तियाँ का चार खड़ी काली मिर्च के साथ सेवन किया जाए तो मलेरिया एवं मियादी बुखार ठीक किए जा सकते हैं।